दक्षिण दिल्ली के पंचशील पार्क इलाके में पिछले दिनों एयर होस्टेस अनिशिया बत्रा की संदिग्ध मौत के मामले में आए दिन नए नए खुलासे गो रहे हैं। इस बीच अब एक और हैरान कर देने वाला खुलासा हुआ है। बताया जाता है कि अनिशिया ने मौत से ठीक पहले कई लोगों को मैसेज भेजे थे, जिसमें उसने अपनी मौत के लिए अपने पति मयंक सिंघवी को जिम्मेदार बताया था। जानकारी के अनुसार अनिशिया अपने वैवाहिक जीवन से नाखुश थी और वह मयंक से तलाक लेने के संबंध में भी विचार कर रही थी। मृतका की एक दोस्त के अनुसार अनिशिया मयंक से अलग होने का मन बना चुकी थी और अपने लिए अलग घर लेने का विचार भी कर रही थी। सहेली के अनुसार वह आखिरी व्यक्ति थी जिसे अनिशिया ने मरने से पहले मैसेज किया था। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मृतका की सहेली ने पहचान उजागर न किए जाने की शर्त पर बताया कि अनिशिया ने मुझसे बताया था कि उसने मुझे कमरे में बंद कर दिया है और बाहर बैठकर कर रखवाली कर रहा है, अब जाकर मुझे अपना फोन वापस मिला है, मुझे अभी मदद चाहिए, क्या तुम पुलिस को बुला सकती हो? प्लीज। अगर संभव हो तो तुम आ जाओ, मैं अभी तो नहीं आ सकती लेकिन क्या मैं एशा को बुलाऊं? वो सबसे पास होगी, मुझे जल्दी बताओ। बताया जाता है कि ये मैसेज उसने मौत से पहले दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट से तीन बजकर ग्यारह मिनट के बीच किए थे। इस दौरान वह पंचशील पार्क के अपने मकान की तीसरी मंजिल पर थी, जहां से उसने चार बजकर बारह मिनट उसने एक और मैसेज किया जिसमें लिखा था, मैं अपने आप को खत्म करने जा रही हूँ, मयंक ने मुझे इस हाल में पहुंचा दिया, उसने आखिरकार मुझे कमरे से तो बाहर निकाल दिया, लेकिन जो नुकसान उसने किया उसकी भरपाई नहीं हो सकेगी। इसके बाद अनिशिया ने शाम चार बजकर तीस मिनट पर तीसरी मंजिल से छलांग लगा दी और अपने आप को खत्म कर लिया। बताया जाता है कि मरने से पहले उसने भाई और मां से हेल्प भी मांगी थी और इशारा भी किया था कि उसकी जान जा सकती है। वहीं अनिशिया के पति मयंक का कहना है कि उसने मौत से पहले मुझे भी एक मैसेज किया था जिसमें लिखा था, तुम अब मेरा मरा मुंह देखोगे, मैं मरने जा रही हूँ।